पीसी ओडी यानी की पॉलेस्टिक ओवरी डिजीज जिसके वचह से महिलाओं के पीरियट्स और फ़र्टिलिटी दोनों प्रभावित होती हैं। आज के समय में अन्यमित जीवन शैली और खानपान की गलत आदतों के कारण ये समस्या काफी बढ़ती जा रही है। इस हेल्थ कंडीशन में होने वाले हॉर्मोनल इंबैलेंस का असर महिलाओं के वजन, हेर वाल और डाजेशन समेथ कई चीजों पर होता है। पीसी ओडी की लक्षणों को कम करने के लिए जरूरी दवाईया लेना भी जरूरी है। लेकिन साथ ही हमारे घरों में मौजूद कई मसाले भी ऐसे हैं जो आपकी मदद कर सकते हैं। नमस्कार आप देख रहे हैं गुड लाइफ और मैं हूँ आप सभी के साथ कृतिका। इन मसालों का प्रियोग हमारे घरों में पीडियों से कई हेल्थ प्रॉब्लम्स को दूर करने में किया जा रहा है। वही इन्ही मसालों में से एक आता है दालचीनी का पाउडर। जी हां दालचीनी PCOD के लक्षणों को कम कर सकता है। PCOD में महिलाओं में इंसुलेन रजिस्टेंस की परिशानी होती है। दालचीनी इंसुलेन रजिस्टेंस को कम कर पीरिट्स को रेगुलर करने में मदद करती है। दालचीनी ओविलेशन को भी बढ़ाती है और पीरिट्स में होने वाली दिक्कतों को कम करती है। साथी PCOD की वजह से महिलाओं के शरीर में मेल हॉर्मोन्स बढ़ जाती हैं ऐसे में दालचीनी का पानी हॉर्मोनल बैलिंस का काम करता है इतना ही नहीं PCOD की वजह से होने वाले एकने और अंचाहे बालों को भी ये पानी कम करता है और महिलाओं की fertile health को भी सुधारता है साथी दालचीनी का पानी महिलाओं की संपूर्न स्वास्थे पर असर करता है ये blood sugar level को balance करने में भी मदद करता है इससे metabolism boost होता है साथी पेट की चर्वी कम होती है और वजन कम करने में भी ये मददकार साबित होता है इतना ही नहीं अगर आप PCOD के दोरान दालचीनी के पाउडर का सेवन करते हैं तो ये आपके बालों को जड़ने से भी रुखता है ऐसे में चलिए अब जानते हैं कि आप दालचीनी का सेवन कैसे कर सकते हैं देखिए इसके लिए आपको एगलास पानी में चौथाई चमच दालचीनी का पाउडर या एक इंच दालचीनी का टुकड़ा डाल कर उबाले इससे कुछ देर उबालने के बार छान ले और गुनगुना ही भी आप इसमें नीम्बू का रस भी मिला सकते हैं उमीद है आपको आज की वीडियो जरूर पसंद आई होगी और भी ऐसे इंफर्मेटर वीडियो को देखने के लिए आप जुड़ रहे हमारे साथ तब तक के लिए नमस्कार